जय हिंद दोस्तों, आज की क्लास प्रारंभ उससे पहले आपको बता दें कि आपने Unacademy app तो डाउनलोड कर ही लिया होगा, ना किया हो तो कर लें। और उसमें जाकर के आपको Free Plan Unacademy के माध्यम से मिल रहा है, जिसमें आपको M P P S C select करके SUMITJAIN रेफरल कोड डालना है और आप फ्री में लाभ ले सकते हैं। आपको बता दें कि Free Plan के अंतर्गत आपको 500 प्लस लाइव क्लासें मिलेंगी, जिसमें आप अपने के, के डाउट्स भी क्लियर कर सकते हैं। टॉप 50 से ज़्यादा टॉप एजुकेटर आपको इसमें अध्ययन कराएंगे। साथ ही साथ डेली और वीकली Free Mock Tests होते हैं, जिसमें आप अपना एनालिसिस कर सकते हैं। MPPSC, MP Police, MP constable, MP SI, jail Prahari आदि जितने भी एग्जाम एमपी के आप उनकी तैयारी आपको फ्री कराई जाएगी। फ्री में लाइव क्विज भी है, जिसमें बीस हज़ार प्लस क्वेश्चन है, उसके माध्यम से भी आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। टी ट्वेंटी सीरीज डेली सोमवार से लेकर के शनिवार तक रात को आठ बजे होती है। बीस मिनट में बीस प्रश्नों के उत्तर आपको देते हैं। तो इस प्रकार से बेनिफिट्स हैं आपको Free Plan के। एमपी के टॉप एजुकेटर आपको पढ़ाएंगे। आप साथ ही साथ डेली लाइव क्लास आप इसमें पढ़ सकते हैं। इस, इसके अंतर्गत आपको बता दें कि फ्री क्लास में आप MPPSC, MP Police, MP SI आदि जो भी आपके एमपी के एग्जाम हो रहे हैं उन सब की तैयारी कराई जाएगी। चलिए अब क्लास। दोस्तों, मैं अमित शास्त्री निरंतर आप सभी से हिंदी व्याकरण के उन महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा कर रहा हूं जो आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही उपयोगी है। और जो प्रश्न पढ़ रहे हैं बहुत अच्छे कमेंट में हमारे दोस्त उत्तर देते हैं, बहुत अच्छा आप लोगों का रिस्पॉन्स है। इसी तरह आप लोग पढ़ते रहें और हिंदी की अच्छे से तैयारी करते रहें। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के प्रश्नों पर। लोकोक्ति का सामान्य अर्थ है। लोकोक्ति का सामान्य अर्थ क्या है हमारे बताने से पहले कमेंट में दोस्तों कमेंट खोल लीजिए और फटाफट आप उत्तर देते जाइए। चार ऑप्शन आपके सामने दिए हैं। तो लोकोक्ति का अर्थ है लोक की उक्ति, ठीक है, लोक की युक्ति। आगे, चमक उठी सन सत्तावन में वो तलवार पुरानी थी, मैं रस भेद बताइए। कौन सा रस है? आसानी से पहचान जाएंगे कि यहाँ पर किसकी बात हो रही है, वीरता की, तो वीर रस यहाँ पर हो जाएगा। चौपाई के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? दोस्तों हम लोग जो हिंदी व्याकरण लाते हैं उसमें हिंदी भाषा के, हिंदी व्याकरण के, काव्य शास्त्र के, बोली भाषा संबंधित सभी मिक्स प्रश्न रहते हैं। तो ये बहुत बढ़िया आपके लिए हम अपने YouTube channel top fifty study पर क्रम से बहुत सारे वीडियो ला चुके हैं और ला रहे हैं, इसलिए आप यूट्यूब पर टॉप फिफ्टी स्टडी चैनल से हमारे जुड़ जाएं, Subscribe कर लें और इस वीडियो को लाइक करें। चलें आगे बढ़ते हैं। तो आपको बता दें कि चौ चौपाई के प्रत्येक चरण में जो है कितनी मात्राएं होती हैं, सोलह मात्राएं होती हैं, ठीक है। आगे, काली घटा का घमंड घटा में कौन सा अलंकार है? काली घटा का घमंड घटा, ठीक है, यहाँ पर घटा घटा दो बार आ रहा है, दोनों का अर्थ अलग है। ठीक है, एक घटा काली घटा मतलब जो काली घटा मतलब एक प्रकार से अंधेरा टाइप का आप समझ लें, का घमंड घटा, घटा मतलब घटना कम हो गया। ठीक है, तो यहाँ पर यमक अलंकार हो जाएगा क्योंकि दोनों के अलग अलग अर्थ हैं। वर्णों के कितने भेद हैं, इसमें लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, जल्दी से बता दीजिए कितने भेद हैं भैया। दो भेद हैं, स्वर या व्यंजन, दो ही तो हैं। ठीक है, आपको पता है, लेकिन कई बार क्वेश्चन ऐसा आ जाता है कि कंफ्यूज हो जाते हैं। आगे है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? जल्दी से बता दें कमेंट में कौन सही बताता है। मालिक पुल्लिंग शब्द है, कहार भी और पाठक भी। तो योगिनी जो है वह स्त्रीलिंग है। योगी का स्त्रीलिंग क्या हो जाता है? योगिनी। ठीक है, आगे बहुत अच्छे प्रश्न हैं और आप लोगों की पढ़ाई भी मुझे देख करके बहुत बढ़िया लग रहा है। पुल्लिंग शब्द का चयन कीजिए। अब अपन को पुल्लिंग देखना है। ठीक है, नायिका स्त्रीलिंग है, लेखिका स्त्रीलिंग है, वधू भी स्त्रीलिंग है, धावक, धावक कैसा है? पुल्लिंग। ठीक है, आगे शिक्षक का बहुवचन होगा। शिक्षक का बहुवचन, जब अपन बहुत सारे शिक्षकों की बात करते हैं तो क्या बोलते हैं? ठीक है, तो शिक्षक का बहुवचन हो जाएगा शिक्षकगण। ठीक है, शिक्षकगण। माने बाजार से कपड़ा खरीदा, रेखांकित शब्द का कारक बताइए। कारक बतलाना है तो आपको बता दें कि क्या बोला है, माँ ने बाजार से कपड़ा खरीदा, इसमें कौन सा कारक है? तो आपको बता दें कि इसमें कपड़ा में बताना है, तो जिसको किया जाए वो कर्म होता है। तो यहाँ कपड़े को खरीदा जा रहा है, इसलिए कपड़ा क्या हो गया? कर्म, तो कर्म कारक हो गया। ठीक है, इस प्रकार से। यह मेरी पतंग है, रेखांकित शब्द का भेद बतलाइए। यह मेरी पतंग है कैसा वाक्य है? तो आप बता दें, कोई कह रहा है कि ये जो सामने रखी बिल्कुल मेरी पतंग है, उसको बिल्कुल फाइनल है, तो निश्चयवाचक, निश्चय है, यह है वह है, निश्चयवाचक। ठीक है, ऐसे। समझदार शब्द विशेषण का कौन सा भेद है? समझदार कौन सा विशेषण है? तो देखो भाई, सार्वनामिक तो होगा नहीं क्योंकि मैं वह होता है, संख्यावाचक भी नहीं है, परिमाणवाचक भी नहीं है, कोई मात्रा थोड़ी ना बताएगी, इसलिए क्या हो जाए गुणवाचक विशेषण है, गुण है एक समझदारी। आगे देखें, चर्चा शब्द से बना विशेषण है। अभी तक लाइक ना किया हो दोस्तों, लाइक जरूर करना वीडियो को, आगे वीडियो ऐसे ही आपको मिलते रहे, इसलिए Subscribe कर लें। चर्चा शब्द से बना विशेषण क्या हो जाएगा? चर्चा शब्द से बना विशेषण, तो आपको बता दें चर्चा शब्द से बना विशेषण है चर्चित। ठीक है, क्या है? चर्चित विशेषण चर्चा से बना है। धातु किसे कहते हैं?
जल्दी से बता दें धातु किसे कहते हैं? तो आपको बता दें धातु मतलब क्रिया, तो क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। ठीक है, संस्कृत में उसको धातु कह देते और हिंदी में क्रिया कह देते, आप ऐसा समझ सकते हैं। भूतकाल के कितने भेद हैं बता दें जल्दी से भाई, भूतकाल के भेद कितने हैं? तो आपको बता दें कि जो भूतकाल के भेद हैं वह हैं छः। ठीक है, अनद्यतन भूदादि जो अपन पढ़ते ना वही। तद्भव शब्द बने हैं, किससे बने हैं तद्भव शब्द? तो आपको बता दें कि हम पहले बता चुके कि जो संस्कृत से जिस रूप में थे उसी रूप में हिंदी में प्रयोग हुए वो तत्सम कहलाए, लेकिन जो संस्कृत के शब्दों में कुछ बदलाव हो गया वो तद्भव कहलाए। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, संस्कृत शब्दों में कुछ बदलाव से तद्भव शब्द बने हैं। तत्सम शब्द पहचानिए, इनमें से कौन सा शब्द तत्सम है आपको बताना है। तो आपको बता दें कि इनमें से जो सबसे पहला ऑप्शन है निद्रा, भाई क्या है तत्सम है कि कान तद्भव है, बाकी सभी क्या हैं तद्भव हैं। आगे, पर्याय शब्दों का कौन सा समूह सही नहीं है? ठीक है, पर्यायवाची शब्द दिए हैं, इनमें से कौन सा समूह सही नहीं है वो आपको पहचानना है, कौन से पर्यायवाची का। तो देखो पाठशाला, विद्यालय, स्कूल एक ही बात है, सही है। नारी, महिला, औरत सही है, बिल्कुल सही है। पहाड़, पर्वत, पुस्तक, ये पुस्तक नहीं है। ठीक है, पहाड़ पर्वत तो ठीक है लेकिन पुस्तक नहीं, इसलिए उत्तर इसका ठीक हो जाएगा। आग, अग्नि, अनल सही है। अनल मतलब याद रखिएगा अग्नि है, कई बार पूछा जाता। इनमें से सही विलोम शब्द युग्म कौन सा है? सही विलोम शब्द युग्म बताना है जो दिए गए हैं उनमें से। तो आपको बता दें कि पहली नंबर पे दिया है आदान प्रदान, आदान मतलब लेना, प्रदान मतलब देना। ठीक है, तो ये सही हो जाएगा। और शब्द के अनेकार्थी शब्द समूह का चयन कीजिए। और शब्द के अनेकार्थी शब्द समूह का चयन करना है, जल्दी बता दें। और, और किस लिए प्रयोग करते हैं अपन? दूसरा या तथा, इसके लिए प्रयोग करते हैं, बी ठीक हो जाएगा। आगे, जो काम करना कठिन हो वाक्यांश के लिए एक शब्द बतलाइए। आपने यदि पिछले वीडियो ना देखे हों तो प्ले लिस्ट में जाकर के जरूर देख लेना। ठीक है, यूट्यूब के चैनल की प्ले लिस्ट में जाएं और जाकर के पूरे वीडियो आप देख लें, क्योंकि लगभग एक हज़ार प्रश्न हम आपके लिए ला रहे हैं। जिसने एक हज़ार एक प्रश्न पढ़ लिए हिंदी के, उसको फिर किसी पेपर में कोई दिक्कत आने वाली नहीं है। तो जो काम करना कठिन हो उसके लिए क्या बोलते हैं भाई? उसके लिए बोलते हैं दुष्कर, आसानी से ना किया जाने वाला, ठीक, कठिन। पक्षी पेड़ों पर अपना खाली स्थान बनाते हैं, सबको पता है भाई, क्या बनाते हैं पक्षी पेड़ों पर? हाँ जी, जल्दी कौन कमेंट करता है पहले उत्तर देता है। तो पक्षी पेड़ों पर नीड़ बनाते हैं। क्या बनाते हैं? नीड़। आगे बढ़ते हैं।
अनु उपसर्ग से बना शब्द है। अनु उपसर्ग से बना हुआ शब्द जल्दी से बता दें तो अनु सबसे देखें, इसमें अन है, इसमें अनु है, लेकिन पमा कोई शब्द नहीं होता, ठीक है, तो अनुचर इसमें से हो जाएगा क्या? अनुचर। भुलक्कड़ शब्द में किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? भुलक्कड़ में सबको पता है एक ही प्रत्यय है जिसको अपन अक्कड़ प्रत्यय कहते हैं, ठीक है, तो भूल में अक्कड़ लगने से भुलक्कड़ बन जाता है, तो भुलक्कड़ में कौन सा अक्कड़ प्रत्यय का प्रयोग हुआ। गीतांजलि का सही संधि विच्छेद है। गीतांजलि का सही संधि विच्छेद आपको बतलाना है, तो जल्दी से कमेंट कर दीजिए दोस्तों। तो आपको बता दें कि बीच में हमने एक ट्रिक बताई थी कि बड़ी आ की मात्रा दिख जाए तो वहाँ दीर्घ स्वर संधि होती है, उस अनुसार आप कर लें। दीर्घ स्वर संधि में क्या होता है कि प्लस के इस तरफ भी स्वर होता है, इस तरफ भी स्वर होगा और साथ में समान स्वर होगा, ठीक है। तो गीत प्लस अंजलि, ता में आ है और आ बड़ा आ हो गया, आ और आ मिल करके बड़ा आ हो गया। आपने वीडियो ना देखा हो तो चैनल पर जाके देख लेना। सभी मिलकर स्कूल जाता है, वाक्य का शुद्ध रूप होगा। सभी मिलकर स्कूल जाता है हो गया, तो भाई अब इतने सारे हो, जाता है कह रहे हैं तो इसका शुद्ध रूप आसानी से बना दीजिए। सभी स्कूल जाते हैं, सभी सात स्कूल जाते हैं, ठीक है, इतना सही है। इस प्रकार से इसका अपन ने बना लिया। आगे देखते हैं, रसोई घर में कौन सा समास है? रसोई घर में समास बतलाना है, बता दीजिए दोस्तों कौन सा समास है। तो आपको बता दें रसोई घर में, ठीक है, रसोई का घर, तो तत्पुरुष समास हो जाएगा। मैं खाता हूँ कर्मवाच्य रूप होगा। मैं खाता हूँ तो इसका कर्मवाच्य क्या हो जाएगा दोस्तों, जल्दी से बता दें। तो इसका जो कर्मवाच्य रूप हो जाएगा वह हो जाएगा कि मुझसे खाया जाता है या मेरे द्वारा खाया जाता है। अब द्वारा वाला आया नहीं तो मुझसे आप लगा सकते हैं सीधा। आगे मैं रोज पढ़ता हूँ वाक्य में क्रिया विशेषण का भेद है। मैं रोज पढ़ता हूँ वाक्य में क्रिया विशेषण का क्या भेद है? तो मैं रोज, रोज कैसा है? कालवाचक है, प्रतिदिन एक प्रकार से कालवाचक क्रिया विशेषण है यहाँ पर। निम्न में से योजक चिन्ह है। कई बार पूछा गया, मैंने देखा योजक, इसमें लोग कंफ्यूज हो जाते, गलती करके आते, लेकिन आप नहीं करेंगे गलती क्योंकि आप हमारी पूरी क्लास में निरंतर पढ़ रहे हैं। तो आपको बता दें कि योजक चिन्ह वह कौन सा है, तो सी विकल्प इसका उत्तर ठीक हो जाएगा, ये है योजक चिन्ह। घी के दिए जलाना मुहावरे का अर्थ है। घी के दिए जलाना दोस्तों जल्दी से, खुशी मनाना, जब खुशी होती है तो अपन क्या करते हैं, घी के दिए जलाते हैं वही। जयद्रथ वध किसकी रचना है? कवि एवं रचनाओं से संबंधित प्रश्न है। जयद्रथ वध किसकी रचना है? तो यह मैथिली शरण गुप्त जी की रचना है। ठीक है, याद करने के लिए ट्रिक कर लें कि गुप्त में क्या हो गया था, जयद्रथ जी का वध हो गया था, तो मैथिली शरण गुप्त की जयद्रथ वध।
आगे एक कवि रचनाओं वाले अलग से ही वीडियो हमारे चैनल पे हैं, आप देख सकते हैं। अतीत के चलचित्र किसकी रचना है? Very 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 I M P समझ लेना इसको, कई बार पूछी गई। तो अतीत के चलचित्र जो रचना है वह है महादेवी वर्मा जी की। ठीक है, हमारी स्पीड से ज़्यादा आपकी स्पीड उत्तर बताने की होना चाहिए, तब तो आप बता पाएंगे। ठीक है, इतने महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न हम आप तक लेकर के आ रहे हैं। तो अभी तक आपने हमारे चैनल से ना जुड़े हों तो जुड़ जाइए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, और भी हम ऐसे प्रश्न निरंतर ले करके आते रहेंगे। दोस्तों एक और महत्वपूर्ण बात बता दें कि Unacademy ऐप में MPPSC के लिए फ्री टेस्ट सीरीज चालू हो गई है, जिसमें से आपको 20 मिनट में 20 प्रश्नों के उत्तर देने हैं। डेली ये आपका एनालिसिस होगा और इसमें टी ट्वेंटी सीरीज में वीकली फ्री लाइव फुल आपको मॉक टेस्ट यहाँ पर दिया जाएगा। MPPSC Prelims, jail Prahari, MP police constable, sub inspector सभी पेपर की आपको एनालिसिस टॉप एजुकेटर के माध्यम से कराया जाए। आपको यदि जुड़ना चाहते हो, आप पढ़ना चाहते हो तो डाउनलोड करें Unacademy app प्ले स्टोर से, और फिर वहाँ पर MPPSC आप सेलेक्ट करेंगे। MPPSC select करने के बाद आप जैसे ही SUMITJAIN रेफरल कोड डालेंगे तो आपके लिए Free Plan चालू हो जाएगा। तो आप इसको याद रखें और अच्छे से तैयारी करके आप लाभ ले सकते हैं। तो फ्री यदि आपको पढ़ना है तो रेफरल कोड डालना है SUMITJAIN और Free Plan आपका शुरू हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप लाभ ले सकते हैं। जय हिंद।